Hello everyone, good evening, नमस्कार। Agriculture Adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और यहाँ हम मिलते हैं अपनी entomology की कंसेप्चुअल क्लास में। तो यहाँ हम कोशिश करते हैं अपनी फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करने की, इसीलिए आपकी सीरीज़ का नाम भी यही रखा गया है ना, Agriculture Foundation Classes, क्योंकि यहाँ पर हम एमसीक्यूज डायरेक्टली प्रैक्टिस नहीं करते, बल्कि जो हमारे कंसेप्ट वीक हैं उनको स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करते हैं। देखिए, हर चीज़ का शॉर्टकट अच्छा नहीं होता है। Of course as student you all want ma'am फटाफट से एमसीक्यूज करवाओ या वन लाइनर्स करवाओ, जो पेपर में आता है सीधा वही बताओ। लेकिन जब पेपर में ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो उनमें हम पीछे रह जाते हैं, क्योंकि रट्टाफिकेशन हम कब तक करेंगे, है ना। तो उसके लिए हमें फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए हमने आप आपके लिए ये Agriculture Complete Foundation की क्लासेस निकाली हैं। एटलीस्ट हमारा आइडिया बिहाइंड द सीरीज़ यही रहा है कि, अ, एमसीक्यूज़ तो आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, वन लाइनर्स की किताबें आप लोगों के पास हैं, लेकिन जैसे ही आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आपको जो घुमा फिरा के क्वेश्चंस आते हैं वो भी आप इजीली अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो आप फटाफट, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबाइए अगर आप चैनल पर नए हैं, सो that हमारी सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल सके। और पुराने हैं तो आपका तहे दिल से स्वागत है, जैसे कि Suraj, Bhumika, Mastram, welcome to the session. और अड्डा की ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं की है तो भैया मैम से इतना क्यों बुलवाते हो, फटाफट जाओ प्ले स्टोर में और अड्डा की ऐप डाउनलोड कीजिए, क्योंकि अड्डा की ऐप पे आपको क्या-क्या मिलने वाला है। जैसे ही आप अपना एग्ज़ाम चूज़ करेंगे, जैसे आपने एग्रीकल्चर चूज़ किया तो सारी नोटिफिकेशन रिलेटेड टू एग्ज़ाम, आ, कोई भी एग्रीकल्चर रिलेटेड एग्ज़ाम आ रहा है तो आपको टाइमली नोटिफिकेशंस मिलेंगी, आपको आर्टिकल्स मिलेंगे, आपको क्विज प्रैक्टिस करने को मिलेगी, जॉब अलर्ट्स मिलेंगे। तो काफ़ी कुछ अच्छा कंटेंट आपको मिलना है और साथ ही साथ हैंडी रहता है ना, फ़ोन चलते फिरते कहीं भी यूज़ करें, कहीं ट्रेवल कर रहे हैं, कहीं वेट कर रहे हैं, अपना एक, अ, टेस्ट निकाला, फटाफट आंसर टिक किए तो और आपका काम हो जाता है, है ना। तो टेस्ट प्रैक्टिस करने को मिलता है। साथ-साथ जो आप इसमें टेस्ट प्रैक्टिस करते हैं आपको इसमें कॉइन्स मिलते हैं जो आप किसी भी प्रोडक्ट पर यूज़ कर सकते हैं जब अड्डा के प्रोडक्ट्स खरीदते हैं। और क्या बेनिफिट्स हैं, जब भी आप इस ऐप में, अ, जो है कोई भी क्विज देते हैं तो ये पूरा एनालिसिस करके आपको दिखाता है आपने कितना टाइम स्पेंड किया है, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, आपके वीक पार्ट कौन से थे, स्ट्रॉन्ग पार्ट कौन से थे, तो पूरा एनालिसिस आपको देता है, which is like very good one. तो आपको पता चलता है कि मेरे वीक पार्ट्स कौन से हैं जिन पे मुझे काम करने की ज़रूरत है।
तो चलिए ये तो हो गया आपके बारे में, और अब बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में, राइट। तो आ, आपका आज का टॉपिक क्या है? अच्छा, सूरज ने की है, वेरी नाइस। आज का टॉपिक है रेस्पिरेटरी सिस्टम, है ना। सांस लीजिए और सांस छोड़िए, पर योगा नहीं करना है, डोंट वरी। <laughs> तो आज की क्लास में हम इंसेक्ट रेस्पिरेशन पढ़ेंगे कि इंसेक्ट किस तरीके से रेस्पिरेशन करते हैं। हर लिविंग बीइंग को रेस्पिरेशन करना होता है, सो that किस लिए करना होता है रेस्पिरेशन? क्या ज़रूरत है हमें रेस्पिरेशन की, बताइए क्यों ज़रूरत है हमें रेस्पिरेशन की? हमारे ब्लड को ऑक्सीजन मिल सके, हमारे टिश्यूज़ को ऑक्सीजन मिल सके, तो इसके लिए रेस्पिरेशन बहुत ज़रूरी है। तो आप जैसे कि आपके प्लांट्स हैं, आप लोगों को पता है ना, प्लांट्स में भी रेस्पिरेशन होता है। और रेस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? यानी कि CO2 आपको एक्सहेल करनी है, छोड़नी है, और ऑक्सीजन को इनहेल करना है। अब आप बोलोगे मैम प्लांट्स में तो ऐसा नहीं होता है, प्लांट्स तो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। सो प्लांट ऑक्सीजन रिलीज करते हैं as a by product of photosynthesis, लेकिन साइड बाय साइड वो रेस्पिरेशन भी करते हैं, जिसमें वो हमारी तरह ही CO2 अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन सॉरी <laughs> ऑक्सीजन रिसीव करते हैं एंड CO2 को रिलीज करते हैं। तो इसको फोटो रेस्पिरेशन कहा जाता है। तो ये तो प्लांट की बात हो गई है, लेकिन हमने आज क्या पढ़ना है? हमने आज रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑफ इंसेक्ट्स पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं इंसेक्ट के रेस्पिरेशन में हमसे क्या अलग मौजूद है। तो इंसेक्ट्स में जनरली जो रेस्पिरेशन होता है वो ट्रैकिया से होता है, है ना। ह्यूमंस में भी ट्रैकिया प्रेजेंट होते हैं, लेकिन ह्यूमंस के ट्रैकिया ख़त्म हो जाते हैं लंग्स पर जाकर। सभी को अपनी बायोलॉजी का डायग्राम याद है ना, दसवीं क्लास वाला, दसवीं तो सबने बायोलॉजी दसवीं तक तो पढ़ी ही है। तो आपका जो है ट्रैकिया जो है इस तरीके से बाइफर्केट हो जाता है और आगे फिर से बाइफर्केशंस होती हैं। तो ये जो पतली पतली जो आगे ट्यूब्स बनती हैं इनको कहते हैं ट्रैकियोल्स। जो आगे की पतली पतली ट्यूब्स हैं इनको ट्रैकियोल्स कहते हैं। जो ये मेजर है इसको ट्रैकिया कहते हैं, है ना। तो हमारे ह्यूमंस के ट्रैकियोल्स और या ट्रैकिया जो है ये यहाँ लंग्स पर जाकर ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन इंसेक्ट्स में ऐसा नहीं होता। तो इंसेक्ट्स में लंग्स नहीं प्रेजेंट होते, ये बात ध्यान रखिएगा।
लंग्स प्रेजेंट नहीं होते तो पूछोगे मैम क्या प्रेजेंट होता है, तो डायरेक्टली ट्रैकिया जो है ऑक्सीजन टिश्यूज में या सेल्स में देती है, इसमें लंग्स प्रेजेंट नहीं होते। तो ट्रैकिया जैसे हमारी ब्लड वेसल्स पूरे शरीर में फैली हुई होती हैं, इस तरीके से इंसेक्ट में ट्रैकिया जो है पूरे शरीर में फैला हुआ होता है, इसके ब्रांचेस हर जगह फैली हुई होती हैं, तो जिसकी हेल्प से ये हर टिश्यू हर सेल तक ऑक्सीजन पहुंचा पाता है। Okay, so the insect exchange of gases takes place through tubular structure called trachea. तो ट्रैकिया से जो है इसमें रेस्पिरेशन होता है ट्रैकिया की हेल्प से। They are distributed throughout the body collectively forming tracheal system. तो ये जो है पूरी, अ, बॉडी में फैले हुए होते हैं, जैसे हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, और इसको हम क्या कहेंगे, ट्रैकियल सिस्टम कहेंगे, ट्रैकियल सिस्टम, क्योंकि ट्रैकिया जो है पूरे शरीर में फैले हुए होते हैं। तो ये देखिए ये आपका इंसेक्ट है, तो इसमें पूरे में जो है आपकी ट्रैकिया प्रेजेंट होती है। गुड इवनिंग किसान। चलिए तो अब बात आती है, अ, आपने, अ, इंसेक्ट का डायग्राम देखा है ना, उसमें स्पाइर-, अ, स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो जो इंसेक्ट आप देखिए, ये आपका इंसेक्ट है जो कि काफी खराब बना है मैंने, ये इसकी एब्डोमिनल सेगमेंट्स हैं। हर एब्डोमिनल सेगमेंट पर यहाँ जो है पोर्स होते हैं, छेद होते हैं। ये जो पोर्स या छेद होते हैं ये स्पाइरेकल्स होते हैं, इन्हें स्पाइरेकल्स कहते हैं। तो ये स्पाइरेकल्स क्या करते हैं, ट्रैकिया जो आपकी है ये इन स्पाइरेकल्स पर खुलती है, है ना। तो, अ, ट्रैकिया जो है आपकी आउटसाइड वर्ल्ड में जो खुलती है, अ, वो आपकी स्पाइरेकल की हेल्प से खुलती है। These trachea open outside of the body wall through small openings and these small openings are called as spiracles. Spiracles occur on the pleural surface of the body. Pleural surface कौन सा होता है? ऊपर वाला डोर्सल होता है, पेट की तरफ वाला नीचे वाला हिस्सा वेंट्रल होता है, जो साइड वाला हिस्सा है जो साइड में आपको दिखता है वो आपका प्लूरल होता है। तो प्लूरल, प्लूरल सरफेस पे ये स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होते हैं। एक लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होगा, एक राइट साइड में प्रेजेंट होगा, यानी कि एक सेगमेंट पर दो स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होते हैं। एक साइड जो आपको इधर दिख रही है, एक साइड जो इसके पीछे है जो नहीं दिख रही है, दोनों साइड्स पे जो है एक एक स्पाइरेकल्स हर सेगमेंट में प्रेजेंट होता है। स्पाइरेकल्स ओपनिंग है, जैसे आपकी नोज की ओपनिंग है ना, जिससे आप सांस अंदर ले रहे हैं, हवा जा रही है, तो बेसिकली जो ये नाक वाला काम है ये स्पाइरेकल्स कर रहे हैं। ये बाहर ओपन होते हैं जहां से एयर अंदर ट्रेवल करती है थ्रू Trachea. Okay, good evening Mukesh and welcome to the session. तो ये आपकी ट्रैकिया का काम होता है, जो स्पाइरल्स बाहर खुलते हैं उनसे एयर अंदर आती है और ट्रैकिया के थ्रू ट्रेवल करती है। The tracheal system with, uh, functional spiracle is called open tracheal system, and the tracheal system which has non-functional spiracles is called closed tracheal system. ठीक है, तो जिसमें फंक्शनल स्पाइरल होते हैं यानी कि स्पाइरल्स ओपन होते हैं। गुड इवनिंग दिवाकर। तो जिसमें ट्रैकियल्स ओपन रहते हैं, खुले हुए होते हैं और फंक्शनल होते हैं, इनके थ्रू एयर ट्रेवल करती है, तो इसको कहा जाता है ओपन ट्रैकियल सिस्टम। लेकिन अगर आपके ट्रैकिया नॉन फंक्शनल हैं, क्लोज्ड हैं, वो फंक्शन नहीं कर रहे हैं, तो इसको कहा जाता है नॉन फंक्शनल स्पाइरेकल्स या फिर क्लोज्ड ट्रैकियल सिस्टम। तो आपकी दो टाइप के सिस्टम्स हैं tracheal system, open type and close type. Spiral open है तो ओपन टाइप, स्पाइरेकल्स क्लोज है तो close type. Trachea are ectodermal in origin. तो कहीं भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया ये ट्रैकिया कौन से सेल से बनता है, इसका ओरिजिन क्या है, तो देखिए जब आपका एम्ब्रियो डेवलप होता है, एम्ब्रियो जब डेवलप होता है तो प्राइमरीली तीन लेयर बनती है, ectodermal, mesodermal, endodermal, right. Ectodermal, mesodermal and endodermal. तो आपकी जो ट्रैकिया है वो एक्टोडर्मल सेल्स से बनी हुई होती है। So this is ectodermal in origin. Okay, सबसे अंदर वाले जो सेल्स होते हैं वो अक्सर एंडोडर्मल ओरिजिन के होते हैं। सो, आपकी ट्रैकिया जो है एक्टोडर्मल ओरिजिन की है। कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछे you have to tick the ectodermal. Then spiracle thickenings are known as ctenidia. तो स्पाइरिकल जो है जिस स्पाइरल थिकनिंग प्रेजेंट होती है आपकी ट्रैकिया पर, है ना। जो आपकी ट्रैकिया है जो इस तरीके से ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है उस पर इस तरीके के स्पाइरिकल्स प्रेजेंट होते हैं, स्पाइरल्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये स्पाइरिकल्स क्यों प्रेजेंट होते हैं? ये इसकी शेप मेंटेन करने के लिए होते हैं, क्योंकि ये प्लास्टिक की ट्यूब नहीं है भाई, ये लाइव टिश्यू की ट्यूब बनी हुई है, है ना। तो जब इसमें एयर प्रेजेंट है जब तो बात ठीक ठाक है, लेकिन जब ये खाली होगी, जब इसमें एयर प्रेजेंट नहीं है, तो उस टाइम क्या होगा, उस टाइम आपकी जो ट्यूब्स हैं वो पिचक जाएंगी, क्योंकि उनमें अंदर कुछ भी नहीं है, तो आपस में चिपक जाएंगी, कोलैप्स हो जाएंगी। इससे बचाने के लिए ये टेनिडिया होते हैं, यानी कि स्पाइरिकल्स थिकनिंग होती है आपकी ट्रैकिया पर, जो उसके शेप को मेंटेन करती है, उसको चिपकने से बचाती है, डिस्टोरेशन से बचाती है, यानी कि उसकी शेप खराब नहीं होने देती है। तो उसको प्रॉपर शेप में रखने का काम, उसको थोड़ा टफ रखने का काम जो है टेनिडिया का होता है, ताकि वो अपनी शेप मेंटेन रख सके। So ctenidia which gives support to the trachea without being collapse, इसको कोलैप्स नहीं होने देती, इसको सपोर्ट करती है जब इसमें कोई एयर प्रेजेंट नहीं होती है अंदर, right. It consist of chitin, resilin in protein chitin matrix. तो ये जो आपकी टेनिडिया है ये किससे बनी हुई होती है? ये काइटिन से या फिर रेजिलिन से बनी हुई होती है। तो आप लोगों को याद रखने हैं ये दो नाम, काइटिन एंड रेजिलिन। चलिए, तो आप लोगों को टेनिडिया का नाम याद हो गया। उसके बाद दो नाम और याद करने हैं। ये टेनिडिया किसका बना हुआ होता है? ये काइटिन और रेजिलिन का बना हुआ होता है। काइटिन तो आपको याद रहेगा, रेजिलिन थोड़ा सा नया नाम है, दो बार देखेंगे ये भी याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपके ट्रैकियल को जो है सपोर्ट करने के लिए बना है। तो इस तरीके की आपकी ट्रैकिया रहती है, जो ब्रांच होती है, फिर से आगे जाके फिर से ब्रांच होती है। तो ये जो पतली पतली ट्यूब्स हैं, ये पतली पतली ट्यूब्स क्या हैं? ये आपके ट्रैकियोल्स हैं। ये आपके क्या हैं? ट्रैकियोल्स। और जो ये मेजर ट्यूब है, मोटी वाली ट्यूब है, इसका नाम होता है ट्रैकिया, ठीक है। और जो आप इस पे ये स्पाइरिकल्स देख रहे हैं, ये स्पाइरिकल्स क्या है? ये टेनेडिया है जो काइटिन और रेजिलिन की बनी हुई होती है। ये जब बाहर, बॉडी के बाहर जिस ओपनिंग के थ्रू खुलती है, लेट्स चेंज द पेन, जिस ओपनिंग के थ्रू ये बाहर खुलती है, जिससे एयर अंदर जाती है या बाहर निकलती है, इसको कहा जाता है, इस ओपनिंग को कहा जाता है स्पाइरिकल्स। तो ये ओपनिंग क्या है? स्पाइरिकल्स है। ये बाहरी दुनिया है, आउटसाइड ऑफ द इंसेक्ट, और ये इनसाइड इंसेक्ट के अंदर की दुनिया है, ठीक है। चलिए उसके बाद हम बात करेंगे ट्रैकिया आपकी बाइफर्केट होती है ट्रैकियोल्स में, है ना। ट्रैकियोल्स कहाँ एंड होंगे, है ना, अपने ट्रैकियोल्स कहाँ एंड होते हैं? ह्यूमन ट्रैकियोल्स। ह्यूमन ट्रैकियोल्स तो जाके आपके एयर सैक्स बनाते हैं और वहाँ आपके जो लंग प्रेजेंट होते हैं वहाँ पर एंड हो जाते हैं। तो उसी तरीके से लंग्स इसमें प्रेजेंट नहीं होते, लेकिन सैक लाइक स्ट्रक्चर्स जरूर प्रेजेंट होते हैं। Your tracheoles are formed to cell called tracheoblast और ट्रैकियोलर एंड सेल। तो इसको जो है क्या कहते हैं, जो सैक लाइक स्ट्रक्चर लास्ट में होता है, जनरली ये सेल का ही बना हुआ होता है, सिंगल सेल का होता है, जिसमें आपकी ट्रैकिया जो है एंटर कर जाती है।
और इसको कहा जाता है ट्रैकियोब्लास्ट, यानी कि ट्रैकियोलर एंड सेल, जहां पर ये खत्म हो जाती है। तो इससे आगे इसको मूव नहीं करना है। Tracheole becomes intracellular and supply the oxygen directly to the tissue. तो आ, आपको डायग्राम दिखाया था, ह्यूमन डायग्राम में क्या होगा, एयर सेक्स होंगे, एयर सेक्स में एयर भर जाएगी और लंग्स में जो है एयर आ जाएगी, है ना। उसके बाद आपकी जो ब्लड वेसल्स होती हैं वहां से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर पूरी बॉडी में सप्लाई होता है। लेकिन इंसेक्ट में क्या होता है, इंसेक्ट में आपकी जो ट्रैकिया है ये इंटरसेल्यूलर स्पेसेस में घुसती है। जैसे ये आपके सेल्स हैं, है ना, तो आपकी ट्रैकिया जो है आ, इस तरीके से आएगी और इनके आसपास जो है यहाँ अंदर स्पेसेस में घुस जाएगी। तो इस तरीके से जो है ये इनके आसपास बनी हुई होती है अंदर इस तरीके से। तो इसमें अब ऑक्सीजन डायरेक्टली आ रही है जो टिश्यूज के या फिर सेल्स के कांटेक्ट में है, तो ये डायरेक्टली इनको ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। तो ये इंट्रासेल्यूलर स्पेस में घुस जाती है और डायरेक्टली आपके सेल्स को, टिश्यूज को ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। So if you can see from the distance, यहाँ पर आपकी देखिए ट्रैकियोल है और ये ट्रैकियोल छोटे छोटे सेल्स में यहाँ पर एंटर कर रही है। Let's mark them with red colour, है ना, रेड कलर दूर से दिख जाता है। तो ये जो है आपके छोटे छोटे सेल्स हैं जिनको हम क्या कहेंगे, ट्रैकियोलर एंड सेल्स कहेंगे। और ये एयर लाइक सैक्स भी इसमें प्रेजेंट होते हैं कई इंसेक्ट में, जिनमें एयर भर जाती है, ये गुब्बारे जैसे होते हैं, तो इनमें एयर भर जाती है और ये एयर भी जो है टिश्यूज को या सेल्स को डायरेक्टली ट्रांसफर की जाती है। उसके बाद the trachea combines with those coming from the dorsal, lateral and ventral side of the body and fuse to form transverse commissures and longitudinal connectivities. तो अब पूछोगे मैम क्या क्या बोल गए आप, है ना, तो बेसिकली कुछ नहीं करना है। आपकी चारों तरफ जो ट्रैकिया ट्रैकिया बिखरी हुई है वो आपस में जॉइन करके एक स्ट्रक्चर बना लेती है, है ना। तो जो लॉन्गिट्यूडनल जॉइन होते हैं उनसे लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिव्स बनते हैं और जो ट्रांसवर्सली कनेक्ट होती है उनसे ट्रांसवर्स कमिशर्स बनते हैं। तो आपकी जो छोटे छोटे ट्रैकिया हैं, यानी कि ये आपका बिल्कुल पाइपलाइन जैसा सिस्टम है ना, वाटर सप्लाई आती है तो वो मेजर पाइप में जाके जुड़ती भी तो है, तो जो मेजर पाइप में जाके जुड़ती है यानी कि पूरे मोहल्ले का पानी एक जगह आकर इकट्ठा हो जाएगा, वहां से सबको डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो बस वैसा ही काम इसमें होता है। तो ये जो छोटी छोटी ट्रैकिया है ये आपस में जुड़कर जो लॉन्गिट्यूडनली जुड़ती है, लंबाई के साथ जुड़ती है, उन्हें लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिव्स कहते हैं। जो टेढ़ी जुड़ती हैं, लेटरली जुड़ती हैं, उनको ट्रांसवर्स कमिशर्स कहते हैं।
तो इस तरीके से जो है पूरा आपका स्ट्रक्चर दिखाई देता है। ये जो आप देख रहे हैं ये लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिविटीज हैं, यहाँ से इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, यहाँ पर ये जो है डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं, उस तरफ उस तरफ जा रही हैं। तो ये जो है आपका ये लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक बनता है। उसी तरीके से आपकी जो ये इस तरीके से जो जुड़ी हुई पाइपलाइंस हैं ये आपकी ट्रांसवर्स कमिशर्स बनाती हैं। तो इस तरीके से जो है ये जुड़ जाती है। चलिए, अच्छा जी, फसाई एस्पिरेंट्स। उसके बाद क्या होगा, आ, आपकी जो लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स ट्रंक्स बने हैं वो अपना काम बांट लेते हैं ना, तुम्हें इस मोहल्ले में पानी देना है, तुम्हें इस मोहल्ले में पानी देना है। तो आपकी जो डोर्सल ट्रंक है, डोर्सल ट्रंक आपके प्रॉक्सिमल पार्ट्स को और हार्ट को आ, जो है ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। आपका जो वेंट्रल ट्रंक है, वेंट्रल ट्रंक आपके नर्वस सिस्टम को ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को। उसी तरीके से जो लेटरल लॉन्गिट्यूडनल है, लेटरल लॉन्गिट्यूडनल आपके canal, legs, gonads and wings में ऑक्सीजन का प्रवाह रखती हैं, यानी कि यहाँ पर ऑक्सीजन की सप्लाई करती हैं। तो इन्होंने अपना अपना काम बांट लिया है। डोर्सल ट्रंक प्रॉक्सिमल जो आपके बॉडी पार्ट्स हैं और हार्ट जो है उनमें ट्रांसफर करता है। Ventral part nervous system, central nervous system में ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। लेटरल ट्रंक जो है गोनाड्स, विंग्स और लेग्स में आपकी ऑक्सीजन की सप्लाई करता है। तो इस तरीके से इन्होंने जो है अपना काम बांट लिया है। अब प्रॉब्लम ये आती है कि इंसेक्ट के हेड में कोई स्पाइरिकल प्रेजेंट नहीं होता, यानी कि कोई ओपनिंग प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन ब्रेन को ऑक्सीजन की ज़रूरत तो सबसे ज़्यादा होती है। ब्रेन सही से काम नहीं करेगा तो इंसान ही सही से काम नहीं करेगा, है ना। कुछ भी हमसे गलत हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है तो हम क्या कहते हैं, दिमाग खराब था यार, दिमाग खराब हो रखा था इसलिए हो गया। तो अब इंसेक्ट के पास भी यार थोड़ा सा सही, छोटा सा सही, लेकिन ब्रेन तो है, तो उसको भी ऑक्सीजन तो चाहिए। और आपके हेड के जो और स्ट्रक्चर्स हैं, है ना, एंटीना है, आईज हैं, उनको भी ऑक्सीजन चाहिए टिश्यूज़ को काम करने के लिए। तो ये कैसे प्रोवाइड किया जाता है? तो ये जो आपका लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक है, डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक, ये जो है आपके हेड को ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। तो डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक जो है हेड को ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। तो ये जनरली दो ब्रांच में बटा हुआ होता है। जो पहली ब्रांच है वो आपकी जो है आईज एंटीना और ब्रेन में ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। तो आईज, एंटीना और ब्रेन में ऑक्सीजन प्रोवाइड कौन करता है बताओ? आपके लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक का जो पहला ब्रांच है, पहला ब्रांच आईज, एंटीना और ब्रेन में ट्रांसफर करेगा। दूसरा जो ब्रांच है वो माउथ पार्ट्स में करेगा और मसल्स ऑफ द हेड में करेगा। जो हेड की मसल्स हैं और माउथ पार्ट है उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई दूसरी ब्रांच करती है। तो ये भी जो है ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा दोनों ने बांट लिया है। ऊपर के हिस्से में आपके एंटीना आएंगे, आईज आएगी, ब्रेन आएगा, तो ये सभी जो है पहली ब्रांच कवर कर लेती है। माउथ पार्ट्स और मसल वाला पार्ट जो है आपकी दूसरी ब्रांच गवर्न कर लेती है। तो बेसिकली आपको एक नाम याद रखना है इस पूरी स्लाइड में, डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक। जो डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक है, डोर्सल आपका पीठ वाला हिस्सा होता है, जो ऊपरी हिस्सा होता है, लॉन्गिट्यूडनल यानी कि लंबाई के साथ, तो जो आपकी ऊपर की तरफ लंबाई की तरफ डायरेक्शन में जो ट्रंक होता है वो हेड तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। तो इसको याद रखिएगा, डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल ट्रंक। अब आते हैं दिवाकर पे। दिवाकर कहते हैं कि गर्ल्स के पास दिमाग नहीं होता। मान लेते हैं, कह रहे हैं तो दिमाग नहीं होता है, बट गर्ल्स के पास सुपर पावर होती है जो मेल्स के पास नहीं होती है। और ये किसी भी लड़की से पूछ लेना कि वो सुपर पावर क्या है। चलिए, बाकी बिना दिमाग के ये सब पढ़ाया भी नहीं जाता दिवाकर, आप पढ़ा के देख लो। उसके बाद आएगा स्पाइरेकल्स। स्पाइरेकल्स क्या होता है? दे आर, uh, uh, आपके जो है uh, जो ओपनिंग होती है उन्हीं को स्पाइरेकल्स कहते हैं। इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं, पर ये एब्सेंट होती है प्रोथोरेक्स में, यानी कि आपका जो थोरेक्स है वो तीन सेगमेंट में डिवाइड रहता है, है ना, प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स, राइट। तो जो प्रोथोरेक्स है उसमें स्पाइरेकल्स प्रेजेंट नहीं होते, कोई ओपनिंग प्रेजेंट नहीं होती है, यानी कि पहली ओपनिंग किस सेगमेंट में प्रेजेंट होगी? मीजोथोरेक्स में प्रेजेंट होगी और फिर मेटाथोरेक्स में प्रेजेंट होगी। तो प्रोथोरेक्स में आपकी कोई स्पाइरेकल, कोई ओपनिंग प्रेजेंट नहीं होती है। They are all distributed in mesothorax, metathorax और एब्डोमेन। एब्डोमेन में जो प्रेजेंट होती हैं, एट आएगा यहाँ पर, एब्डोमेन में आठ होती हैं, टोटल दस होती हैं, ठीक है। तो एब्डोमेन में आपकी आठ स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होती हैं, आठ जो आपकी एब्डोमिनल सेगमेंट है इनमें एक एक स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होते हैं, और दो स्पाइरेकल्स आपके कहाँ प्रेजेंट होंगे? मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स में होंगे। तो टोटल जो है दस स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होते हैं एक इंसेक्ट में, टू प्लस एट, राइट।
अ, बच्चे, अ, इकोनॉमिक्स एंड एक्सटेंशन, अ, आपके संदीप सर लेंगे classes. So I don't know वो, अ, कहाँ तक पहुँचे हैं, कितना उनका सिलेबस कवर हुआ है। तो अभी आई थिंक वो आपको सॉइल साइंस करा रहे हैं, जैसे ही उसका ख़त्म हो जाएगा वो अपना अगला पार्ट लेना शुरू करेंगे। तो एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स एंड एक्सटेंशन आपके संदीप सर क्लासेस लेंगे। एक्सटेंशन में भी पुष्कर सर लें, लेकिन इकोनॉमिक्स तो आई थिंक संदीप सर ही लेने वाले हैं। पावर पफ गर्ल्स नहीं देखा तुम लोगों ने? मैंने तो बचपन में बहुत देखा है, उनके पास सुपर पावर्स होती हैं। नहीं भाई, इकोनॉमिक्स में थोड़ा हाथ तंग है मेरा। <laughs> I am a bio student. They consist of a small ring, इनमें स्मॉल रिंग प्रेजेंट होती है जो आपकी ओपनिंग होती है उसके चारों तरफ, और ये ओपनिंग क्या कहलाती है? ये पेरीट्रिम कहलाती है, पेरीट्रिम। तो यानी कि आपका जो है ये जैसे मान लीजिए इंसेक्ट की बॉडी है, इस पे स्पाइरिकल प्रेजेंट है, ओपनिंग प्रेजेंट है, इसके चारों तरफ, इस ओपनिंग के चारों तरफ जो है ये पेरीट्रिम प्रेजेंट होती है, स्मॉल रिंग लाइक स्क्लेराइट, यानी कि ये स्क्लेरोटाइज्ड होती है, हार्ड होती है, जो इसके चारों तरफ प्रेजेंट होती है, जो इसकी शेप को मेंटेन करके रखती है। Of opening called peritreme leading to a cavity known as atrium. और अंदर जो कैविटी है, यानी कि ये जो बीच वाला हिस्सा है, अंदर वाला हिस्सा, कैविटी वाला हिस्सा, इसको क्या कहेंगे? इसको कहेंगे ऑट्रियम या एट्रियम। ओके, तो ये आपको जो है दोनों चीजें याद रखनी है। पेरीट्रिम प्रेजेंट होती है, यानी कि स्क्लेरोशिया जो है, सॉरी, अ, जो स्पाइरेकल्स हैं उसके चारों तरफ स्क्लेरोटाइज्ड, अ, मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, जिसे पेरीट्रिम कहा जाता है, जो उसकी शेप मेंटेन रखती है। उसके बाद वो जो स्ट्रक्चर है, गोल स्ट्रक्चर, वो एक कैविटी में ओपन होता है। उस कैविटी का नाम क्या है? एट्रियम उस कैविटी का नाम है। Then the closing and opening of spiracles is accompanied by atrial valve. आपकी जो, अ, स्पाइरेकल्स है वो क्लोज और ओपन कैसे होती है? तो वो एट्रिकल वॉल्व से, अ, एट्रियल वॉल्व से क्लोज या ओपन होती है, ताकि जब सांस लेना है, एयर को अंदर आना है, तब ये ओपन होगी। जब सांस नहीं लेना है, एयर को नहीं, अ, अंदर आने देना है, तो ये वाल्व जो है क्लोज होगा। तो इसको क्या कहेंगे? इसको एट्रियल वाल्व कहेंगे। Okay, lined with, uh, fibrous process and form so called felt chamber. तो इसमें जो है, uh, जो ये एट्रियल वाल्व है, उसके बाद it is turning into the linings जो है इसकी, uh, प्रोसेसेस यानी कि इस तरीके से जो है इसमें प्रोसेसेस निकले हुए होते हैं। जैसे इंटेस्टाइन में आपने देखा होगा ना, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस निकली हुई होती है, उसी तरीके से इसमें क्या निकला हुआ होता है, प्रोसेसेस निकले हुए होते हैं इसके इनर वॉल की तरफ, और इन्हें जो है फेल्ट चैम्बर्स कहते हैं। सो, ये फेल्ट चैम्बर किस लिए काम आते हैं? They reduces the water loss in the absence of closing mechanism. जब क्लोजिंग मैकेनिज्म एब्सेंट है तब वाटर लॉस ज़्यादा ना हो, उसमें हेल्प करते हैं। तो ये लॉस ऑफ वाटर नहीं होने देते हैं। और इनका क्या नाम है? इनका नाम है फेल्ट चैम्बर्स। ठीक है, तो आपका जो एट्रियल वाल्व है उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं जिन्हें प्रोसेसेस कहते हैं। तो प्रोसेसेस जो है वो लॉस ऑफ वाटर नहीं होने देते, वाटर को जो है एब्जॉर्ब करते हैं या उसका जो इवेपोरेशन है वो नहीं होने देते हैं। जब आपके स्पाइरेकल्स क्लोज नहीं होते, क्लोजिंग मैकेनिज्म उनमें एब्सेंट होता है, तो तब ये वाटर बचाने का काम करते हैं। नहीं नहीं, मारा पीटा मैंने किसी को नहीं है भाई, I am a peace loving person, किसी को नहीं मारा पीटा है मैंने। चलिए, हाइड्रोफोबिक नेचर, हाइड्रोफोबिक नेचर आपके स्पाइरेकल्स का होता है। हाइड्रोफोबिक का मतलब क्या होता है? हाइड्रो का मतलब होगा पानी, फोबिक का मतलब होगा hating. Let's change the pen. तो इसको पानी पसंद नहीं है, वाटर हेटिंग है, है ना। Hydrophobic nature of spiracles is also due to presence of modified epidermal gland. तो इसमें जो है कुछ एपिडर्मल ग्लैंड्स मॉडिफाई होते हैं जिनको कहा जाता है पेरिस्टिग्मेटिक, पेरिस्टिग्मेटिक। तो पेरिस्टिग्मेटिक जो ग्लैंड्स हैं वो इसको हाइपो हाइड्रोफोबिक नेचर देते हैं, यानी कि वाटर रिपेलेंट बनाते हैं। अगर ये हाइड्रोफिलिक नेचर के होंगे यानी कि वाटर लविंग होंगे तो वाटर से जो है इनके आसपास हमेशा चिपका रहेगा, ये वाटर लविंग होंगे, जिससे इस टिश्यू में स्वेलिंग आ सकती है, डिग्रेड हो सकता है ना, पानी में पड़ा पड़ा गली जाना है। तो इसलिए जो है पानी को रिपेलेंट करना, उसको रेजिस्ट करना इंसेक्ट की बॉडी के लिए ज़रूरी है। इसीलिए इस पे काइटिन की, एक्सोस्केलेटिन की मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जो इसको वाटर से बचाने का काम भी करती है। तो अब स्पाइरेकल्स जो है इन पे भी जो है मॉडिफिकेशन प्रेजेंट है which is पेरिस्टिग्मेटिक, और ये ग्लैंड जो है इसको वाटर हाइड्रोफोबिक बनाते हैं। ओके, तो पेरिस्टिग्मे-, पेरिस्टिग्मेटिक glands which secrete a hydrophobe material preventing the wetting of these organs, ताकि ये ऑर्गन्स हमेशा गीले ना रहें, वेट ना रहें, इनसे पानी से बचाने का काम प्री, पेरिस्टिग्मेटिक ग्लैंड्स करते हैं। ये कुछ ऐसे स्क्रीशंस निकालते हैं, इस तरीके के स्क्रीशंस निकालते हैं जो हाइड्रोफोबिक होते हैं, बेसिकली चिकने होते हैं, जिन पर वाटर मॉलिक्यूल्स टिक नहीं पाते हैं। So this is your peristigmatic. Okay, तो अब आपके, अ, जो स्पाइरेकल्स हैं उनके डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से इनके नाम चेंज हो जाते हैं इंसेक्ट के, जैसे होलोन्यूस्टिक। होलोन्यूस्टिक, अ, इनमें जो है आपके दो पेयर ऑफ स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होंगे, मीजा, मीजोथोरेक्स में और मेटाथोरेक्स में। आठ स्पाइरेकल प्रेजेंट होंगे एब्डोमेन में, यानी कि टोटल टेन स्पाइरेकल्स प्रेजेंट होंगे और दस के दस फंक्शनल है, वर्किंग है। तो ये जो है इनको होलोन्यूस्टिक कहा जाता है और ये ड्रैगन फ्लाई, ग्रास होपर और कॉकरोच में प्रेजेंट होते हैं। तो ये इनके एग्जाम्पल हैं। उसके बाद हेमीन्यूस्टिक आएगा। हेमी यानी कि हाफ, यानी कि कुछ इनके जो, अ, स्पाइरेकल्स हैं वो काम नहीं करते हैं, जैसे कि, अ, यहाँ पर एक स्पाइरेकल काम नहीं कर रहा है which is present in your, uh, prothorax, mesothorax, metathorax. तो मेटाथोरेक्स वाला जो है ये आपका स्पाइरेकल काम नहीं कर रहा है, फंक्शनल नहीं है या टोटली एब्सेंट है। तो इस तरीके के जो इंसेक्ट होते हैं उनको हेमीन्यूस्टिक कहा जाता है। और एग्जाम्पल क्या है, larvae of lepidopteran and hymenoptera. Hymenoptera और लेपिडोप्टेरा के जो लार्वे होते हैं इनमें इस तरीके के स्पाइरेकल्स एब्सेंस दिखाई देती हैं, तो इन्हें हेमीन्यूस्टिक कहा जाता है। उसके बाद रेस्पिरेशन क्यूटिन, अ, बाहरी स्किन से भी हो सकता है। बाहरी स्किन से अगर रेस्पिरेशन होता है तो इसे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहा जाता है। तो आप लोगों ने ये अच्छे से पढ़ाई है कहीं ना कहीं कि आपके इंसेक्ट जो है स्किन से रेस्पिरेशन करते हैं। और एग्जाम्पल क्या है इसका, प्रोट्यूरा, कोलेम्बोला एंड एंडोपैरासिटिक जो इंसेक्ट्स होते हैं जो, अ, दूसरों की बॉडी में ड्वेल कर, करते हैं अंदर, वो स्किन से रेस्पायर करते हैं। When the spiracles are absent, respiration occurs through body wall, which forms the main source of gaseous exchange. जो गैसियस एक्सचेंज का मेन सोर्स बनाती है, डायरेक्टली स्किन से वो रेस्पिरेशन करते हैं और इसको क्या कहते हैं, इसको क्यूटिनेशियस रेस्पिरेशन कहते हैं, जो कि प्रोट्यूरा, कोलेम्बोला और एंडोपैरासिटिक इंसेक्ट्स में देखने को मिलता है।
उसके बाद अगला क्या है, ट्रैकियल गिल्स। तो गिल्स किस में प्रेजेंट होते हैं? गिल्स मछली में प्रेजेंट होते हैं, राइट? राइट और रॉन्ग, कुछ तो इंटरैक्ट कर लिया करो भाई, ऐसे मजा नहीं आता। तो गिल्स आपके मछली में प्रेजेंट होते हैं, यानी कि एक्वेटिक लाइफ में प्रेजेंट होते हैं। तो जो लार्वे या आपके इंसेक्ट हैं जो एक्वेटिक हैं, जिनकी वाटर बॉडी में ड्वेल्व करना होता है, उनमें ट्रैकियल गिल्स प्रेजेंट होते हैं। तो larva of Trichoptera, nymph of Amphimoptera में प्रेजेंट होते हैं। एंड इनमें जो है एब्डोमिनल गिल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि गिल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एब्डोमिनल सेगमेंट्स जो होती हैं उनमें प्रेजेंट होते हैं। They are useful for absorption of dissolved oxygen. इनमें जो आपके पानी में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है उसको एब्जॉर्ब करने के काम आते हैं। They may vary in shape as lamellate and filamentous. तो फिलामेंटस भी हो सकते हैं, लैमिलेट टाइप के भी हो सकते हैं, किसी भी शेप के हो सकते हैं, राइट। किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे इसमें से? इसमें से इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे बच्चे। ट्रैकियल गिल्स किस में प्रेजेंट होते हैं, एग्जाम्पल बताइए, है ना। आपका ट्रैकिया क्या ट्रैकियोल्स में एंड होता है, ट्रैकियोल्स किस में एंड होता है, तो उसका नाम क्या है, कौन सा वाल्व प्रेजेंट होता है जो स्पाइरेकल्स पर प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके के छोटे-छोटे क्वेश्चन इनसे बन के आएंगे। ऑफ कोर्स डायरेक्टली पूरा पूरा कंसेप्ट आपसे एमसीक्यू में कौन पूछने वाला है, बट इन क्लासेस का मेन टॉपिक यही है कि हम आपको क्या कंसेप्चुअल स्ट्रॉन्ग करें, ताकि आपको जब ये आप पूरा कहानी की तरह पढ़ोगे ना, आपको बेटर लर्न होगा। मैं इसमें से चार क्वेश्चन एमसीक्यूज बना के आपको डायरेक्टली दे सकती हूँ और आप भी रट सकते हैं, लेकिन बात यह है कि जब वो चार क्वेश्चन की जगह चार सौ क्वेश्चन रटने होते हैं तब हम भूलने लगते हैं, क्योंकि हमें यही नहीं पता स्पाइरेकल्स क्या होते हैं, हमें यही नहीं पता आ, उसमें open type system, close type system क्या होता है, हम सीधा रट रहे हैं उन चीज़ों को। तो आपके कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग रहे, स्टोरी बेस्ड रहे, आपको पता हो कि ये चीज़ क्या है, इसके लिए ये Agriculture Foundation Classes हैं, कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। बाकी जब हम एमसीक्यूज प्रैक्टिस करते हैं, चाहे आपकी वो ibps afo की क्लास है, इफ्को की क्लास है, एमसीक्यूज हम वहाँ प्रैक्टिस कर ही लेते हैं, ये आपके कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए है। सो, जिनको शॉर्टकट नहीं अपनाना है, डायरेक्टली एमसीक्यूज और वन लाइनर्स को नहीं अटेम्प्ट करना, बल्कि अपना कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग करना है अपने एग्जामिनेशन के लिए, तो उनके लिए ये क्लासेस है। जो शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं उनके लिए ये क्लासेस बिल्कुल नहीं है। और यही वजह है कि इन क्लासेस में बच्चे आकर राजी भी नहीं है, क्योंकि सबको शॉर्टकट चाहिए इस दुनिया में। मुझे डायरेक्टली बता दो मैम एग्जाम में क्या आने वाला है, भैया मैम थोड़ी ना एग्जामिनर है, we can practice the question, right. तो इसीलिए जो है प्रैक्टिस भी करते रहेंगे क्वेश्चंस की, लेकिन कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग रहेंगे तो एग्जामिनर जो घुमा फिरा के क्वेश्चन देता है या वो क्वेश्चन देता है जो आपकी एमसीक्यू बुक में नहीं है या वन लाइनर्स में नहीं है, जो उनको अटेम्प्ट करते हैं ना बच्चे, सिलेक्शन उन्हीं का होता है। पढ़ के सब जाते हैं, सब जनरल एग्रीकल्चर पढ़ के जाते हैं और सब जनरल एग्रीकल्चर को बहुत अच्छा अटेम्प्ट करते हैं। सो don't think कि आपने अगर 100 में से 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो आपने बहुत अच्छा काम किया है। 90 तो सब अटेम्प्ट करके जा रहे हैं, वो 10% कौन कर रहा है वो सिलेक्शन पर डिपेंड करता है। तो ये उन 10% वालों के लिए क्लासेस है। बाकी जो आपकी एमसीक्यूज चलती है ना वो बाकियों के लिए है जो 90% में आना चाहते हैं। चलिए, तो आपका ये कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। ट्रैकियल गिल्स जो हैं आपके एक्वेटिक लाइफ में प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा, ये ट्राइकोप्टेरा में प्रेजेंट होंगे और एम्फी मैरोप्ट्रा में प्रेजेंट होंगे। तो जो पानी में डिसॉल्व ऑक्सीजन है, घुली हुई ऑक्सीजन है, उसका हेल्प करते हैं ये ट्रैकियल ग्लैंड्स। ओके, तो ये आपके ट्रैकियल ग्लैंड्स हुए कंप्लीट, यानी कि पूरा रेस्पिरेशन आपका कंप्लीट हो गया है। तो ये आपका रेस्पिरेशन कंप्लीट हुआ। कल I think, कल तो संडे है, कल तो छुट्टी है भाई। I am very happy on Saturday night, कल की छुट्टी। <laughs> तो फिर मिलेंगे हम मंडे को विद एक्सक्रीटरी सिस्टम, यानी कि एक्सक्रीटरी सिस्टम कौन से कौन से होते हैं जो इंसेक्ट में प्रेजेंट होते हैं, जिनकी हेल्प से वो अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। ओके, तो आप लोगों को पता ही है इफ्को का बैच आपका शुरू हो चुका है एंड ऑफ कोर्स काफ़ी सारी क्लासेस उसमें चल रही हैं आपकी सारी। एक और बात है बच्चे कि you can get the material, है ना, आपको शॉर्टकट्स uh, मिल जाएंगे। आपको uh, मैं एक दो घंटे की क्लास लूँ उसमें भी entomology पढ़ा सकती हूँ। I am not mad कि मैं पूरा पूरा महीना एक uh, पूरे सब्जेक्ट को दे रही हूँ। तो ये सिर्फ इसीलिए है ताकि आपको डिटेल्ड नॉलेज मिल सके। और अड्डा पे ही ऐसा प्लेटफॉर्म मुझे देखने को मिलता है जहाँ पर स्पेसिफिक टीचर स्पेसिफिक सब्जेक्ट ले रहे हैं। क्योंकि अगर मैं मान लीजिए मेरा जो ब्रांच है वो जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग है, अब आप मुझसे कहें मैम एक्सटेंशन पढ़ा दो, इकोनॉमिक्स पढ़ा दो, स्टैटिस्टिक्स पढ़ा दो, बेसिक बेसिक मैं सब पढ़ा दूंगी, मैंने ग्रेजुएशन में सब पढ़ा हुआ है, लेकिन मैं आपको वो डिटेल नहीं दे पाऊंगी जो मुझे देनी चाहिए। तो अड्डा में ये स्पेशलिटी है कि आपको स्पेशल टीचर्स मिलते हैं जो उन्हीं सब्जेक्ट के टीचर्स होते हैं। तो ये भी अच्छी बात है जो आपको कहीं और अक्सर देखने को नहीं मिलती है।
बाकी भैया तुम्हारी मर्जी है, हमारा काम है मेहनत करना और तुम्हारा काम है हमसे डबल मेहनत करना, तभी सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो इफ्को का बैच आपका स्टार्ट हो चुका है, आप लोगों को पता ही है। If you want you can still enrol in the batch. और uh, आपका ये बैच जो है uh, इसमें आपके मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस सब कुछ कवर होता है जो भी आपकी इफ्को में आपके सिलेबस में आता है, of course with agriculture also. ठीक है, तो ये आपका जो है बारह सौ रुपये का पड़ता है अगर आप कोड यूज़ करते हैं। अगर कोड यूज़ नहीं करेंगे तो ये तेईस सौ के आसपास का पड़ता है, लेकिन अगर आप कोड यूज़ करते हैं, ऑफर कोड्स यूज़ करते हैं तो ये बारह सौ के आसपास का पड़ता है। वहीं आपका जो महापैक है इसका प्राइस 6799 पड़ता है। लेकिन इसके साथ साथ खास बात ये है कि इसमें जो 80% ऑफ चल रहा है, जो आपको कोड लगाने पर मिल रहा है, उसके साथ साथ आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है। डबल वैलिडिटी, तो डबल वैलिडिटी का क्या मतलब है, यानी कि आपको अगर ये छः महीने का कोर्स है तो इसमें छः महीने और एक्सेस मिलेगा, सिक्स प्लस सिक्स। उसी तरीके से जो एग्रीकल्चर है इस पर भी डबल वैलिडिटी है, तो 12 महीने का कोर्स आपको अगले 12 महीने के लिए बिल्कुल फ्री मिल रहा है। तो this is for two years and this is for one year. तो डबल वैलिडिटी अभी आपको इन सभी ऑफर्स पर मिल रही है। And for code you can use Y four four eight, है ना, चार प्लस चार आठ होता है, ए फॉर एग्रीकल्चर होता है, तो Y four four eight A जो है आप कोड यूज कर सकते हैं। बच्चे जब अपनी मॉर्फोलॉजी कवर हो जाएगी उसके बाद हम इंसेक्ट को उठाएंगे, जो आपके क्रॉप स्पेसिफिक इंसेक्ट हैं, उनके डैमेज, उनके सिम्टम्स, ये सब उठाएंगे। अभी मॉर्फोलॉजी ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद ही, क्योंकि कंटिन्यूअस इनमें चलना चाहिए ना, ऐसे नहीं कि कोई भी कभी भी उठा लिया। तो मॉर्फोलॉजी के आपके कुछ टॉपिक रहते हैं, ये कवर कर लेंगे, उसके बाद अपना क्रॉप स्पेसिफिक इंसेक्ट कवर करेंगे और उसमें जो है हम अच्छे से पढ़ाई करेंगे। जो आपके क्रॉप स्पेसिफिक इंसेक्ट है, क्या उनके डिजीज डैमेज सिम्टम्स हैं, उनकी थ्रेशोल्ड लेवल है, आईपीएम कौन से कौन से यूज़ हो सकते हैं, तो वो सारे हम करेंगे, बहुत जल्द करेंगे, डोंट वरी, बट पहले मॉर्फोलॉजी कंप्लीट कर लेते हैं। तो चलिए Y four four eight A को मत भूलिएगा और मिलते हैं मंडे को। तब तक के लिए संडे को आप लोग भी एंजॉय कीजिएगा। Good bye and take care.